महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली और युवराज सिंह को अपना आदर्श मानने वाले दिहाड़ी मजदूर परिवार का बेटा दृष्टिहीन खिलाड़ी सुजीत मुंडा का चयन इंडियन क्रिकेट टीम के ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप के लिए हुआ है। सुजीत मंडा 17 सदस्य भारतीय क्रिकेट टीम में शामिल किए गए हैं। ये टीम 4 से 17 दिसंबर के बीच आयोजित होने वाले ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करेगी। दृष्टिहीन दिव्यांग खिलाड़ी सुजीत मुंडा का परिवार बदहाली और गरीबी के कारण दिहाड़ी मजदूरी करने को मजबूर है। सुजीत मुंडा के पिता और उसके भाई अगल बगल के घरों में जाकर लेबर का काम करते हैं। राजधानी रांची के धुर्वा थाना क्षेत्र के एसईसी की जमीन पर अस्थाई मकान में रहता है सुजीत मुंडा का परिवार। ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप में चयनित हुए झारखंड की राजधानी रांची के दिव्यांग नेत्रहीन खिलाड़ी सुजीत मुंडा तेज गेंदबाज है। ऐसे जरूरत पड़ने पर बैटिंग भी कर लेते हैं। बचपन से ही एथलेटिक के खिलाड़ी रहे सुजीत मुंडा एक आई एक वर्ष 2014 में क्रिकेट खेलने का ऑफर मिला और एथलेटिक छोड़ क्रिकेट के खिलाड़ी बन गए। एक मित्र के सहयोग से उन्हें साल 2014 से लेकर 2017 तक झारखंड ब्लाइंड क्रिकेट टीम के लिए खेलने का मौका मिला। बेहतरीन खेल की वजह से विभिन्न राज्यों में सुजीत मुंडा को सम्मान मिलता रहा है। अब सुजीत मुंडा देश के लिए ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप खेलेंगे। सुजीत मुंडा ने बताया कि दिसंबर में खेले जाने वाले ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप के लिए चरणों में ट्रायल का आयोजन किया गया था। पहले चरण में देश भर से कुल छप्पन खिलाड़ियों का चयन हुआ था। दूसरे चरण में इन छप्पन में से उनतीस खिलाड़ियों का चयन किया गया। वहीं तीसरे और अंतिम चरण में उनतीस में से उन सत्रह खिलाड़ियों का चयन किया गया। सुजीत मुंडा का चयन उस सत्रह सदस्य वाली खिलाड़ियों की टीम में हुआ में हुआ। आज उन्हें देश के लिए खेलने का गौरव मिला। सुजीत ने अब तक के कैरियर में उन्होंने साल 2018 में साउथ अफ्रीका के खिलाफ द्विपक्षीय सीरीज, वर्ष 2020 में भारत पाकिस्तान बांग्लादेश के बीच खेले गए त्रिपक्षीय सीरीज और दुबई में भारत पाकिस्तान और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेले गए ट्रायंगुलर सीरीज में भी हिस्सा लिया है। भारतीय टीम के T बीस ब्लाइंड क्रिकेट टीम में चयनित होने को लेकर उत्साहित सुजीत ने बताया कि दिसंबर के महीने में खेले जाने वाले टी वर्ल्ड कप के दौरान पूर्व भारतीय क्रिकेटर युवराज सिंह खिलाड़ियों का मार्गदर्शन करेंगे। उन्होंने बताया कि रांची के राजकुमार और दुनिया के सफलतम कप्तानों में से एक महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली उनके आइडियल हीरो है। हालांकि अब तक वह न तो महेंद्र सिंह धोनी से मिल सके हैं न ही विराट कोहली से। जब से भारत के स्टार प्लेयर सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, युवराज सिंह जैसे खिलाड़ी आज ब्लाइंड क्रिकेट को सपोर्ट करते हैं, इससे उनका उत्साह और बढ़ा है। दिव्यांग दृष्टिहीन खिलाड़ी सुजीत मुंडा की पत्नी अनीता तिग्गा बताती है, मेरे पति का चयन भारत देश की टीम में हुआ है। ये पूरे परिवार के साथ साथ देश के लिए गर्व की बात है। ये उन लोगों के मुंह पर तमाचा है जो दृष्टिहीन को बोझ और नफरत भरे नजरों से देखते हैं। हालांकि सुजीत मुंडा और उनके परिवार का दर्द यह है कि एक तरफ उनका चयन देश की टीम के लिए, दूसरी तरफ बदहाली और मजदूरी करने को विवश है।
परिवार अगर मजदूरी कर कमाएगा तो ही इनके घर का चूल्हे जलेगा। दूसरों राज्यों की तरह झारखंड सरकार भी खेल प्रोत्साहन नीति के तहत दिव्यांग खिलाड़ी को आर्थिक मदद के उद्देश्य से नौकरी दे, ताकि ऐसे दिव्यांग दृष्टिहीन खिलाड़ियों का परिवार सम्मान पूर्वक समाज में जी सके। दृष्टिहीन खिलाड़ी सुजीत मुंडा की इच्छा है कि वे झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलकर दिव्यांग खिलाड़ियों के समर्थन और उनके बेहतर भविष्य के लिए।
देखा जाए तो सर आर्थिक स्थिति के विषय में तो ऐसे भी मैं देखा जाए तो मतलब गरीब गरीब परिवार से बिलोंग करता हूँ। साथ ही साथ जो है आर्थिक स्थिति हमारी बहुत ख़राब है। और आने जाने में भी तो आपको मालूम सारे को मालूम होगा कि खर्चा बढ़ती है ज़्यादा। तो भी उसको हम लोग को जो है मैं मतलब जो है जो वो पेंशन जो आती है हमारा, उनसे मैं मैनेज करता हूँ जिस तरह हो जाए। क्योंकि मुझे क्रिकेट बहुत शौक, मैं क्रिकेट का बहुत शौकीन हूँ।
हम्म।
चाहे वो मुझे कभी बुला ले तो हम कहीं से भी जुगाड़ करके एडजस्ट करके जाना पड़ता है। तो ये सारा चीज़ें हैं सर, और परेशानी बहुत झेलना पड़ता है, और घर का बहुत आर्थिक स्थिति ख़राब है। और ऐसी भी देखा जाए तो ये जो बस्ती है मौसीबाड़ी, ये सर देखा जाए तो ये एचएससी का मतलब एचएससी में आता है।
हम्म। सरकारी ज़मीन है।
हाँ एचएससी में आता है सर।
हम्म।
वो कभी भी मतलब कभी भी कोई गारंटी नहीं इसका, कोई भरोसा नहीं कि कब वो उठा देगा। तो ये सारा चीज़ है सर, इसलिए जो है हम चाहेंगे सरकार से कि यदि हम लोगों पे ध्यान देंगे, हमें कोई हेल्प देंगे, हमें कोई सपोर्ट करेंगे तो हम उनके लिए आभारी हैं सर।
अच्छा आ, आ, जब क्रिकेट खेलने के लिए जाते हैं आप तो मैच में पैसे भी लेते हो पैसा क्या कर्जा वर्जा भी ले रखे हैं आप? पैसा है?
सर जैसे देखा जाए तो आ, मैच के जाने आने में भी खर्चा बढ़ता है तो किसी से लेना ही पड़ जाता है, क्या कि मैनेज तो करना पड़ेगा, यदि आगे बढ़ना है तो कुछ तो करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म तो कितना पैसा है? अंदाज है कुछ पता है?
सर हमारे पास तो एक्चुअली नहीं है अभी, बाकी कर्जा की बात रही सर तो वो तो नहीं बता सकते ना सर कि कितने किससे लिए, बाकी वो नहीं हैवी अमाउंट तो नहीं कहेंगे, बाकी है बीस पच्चीस हज़ार जो भी है।
नहीं आपके पास नहीं मैंने आप अच्छा। ज़्यादा हेवी अमाउंट है? हम्म। है ना?
जी।
ठीक।
आपने अभी तक कौन कौन सा मैच खेला है और कब से मैच खेलना शुरू किया था आपने?
सबसे पहले तो सर मैं एथलेटिक्स के विषय में जाऊंगा। एथलेटिक्स मैंने 2005 से लेकर के 2011 तक अपने स्टेट के लिए खेला, उसमें भी मुझे बहुत सफलता मिला था। उसमें मुझे एक बार मौका मिली कि 2011 में हमें इंडिया टीम में सिलेक्शन हुई थी स्पोर्ट कोटा में, तो उसमें जो है हमें मौका मिला यूएसए जाने के लिए, जिसमें मैंने दो चीज़ों में दो इवेंट में हमने भाग लिया था, जिसमें था आपका डिस्कस और जेवलिन, जिसमें मैंने अपने देश के लिए और अपने स्टेट के लिए दो गोल्ड मेडल्स लाया था। फिर मैंने जो है 2011 के बाद मैंने एथलेटिक्स छोड़ा, उसके बाद 2014 में मैंने क्रिकेट ज्वाइन किया, जो ब्लाइंड क्रिकेट होती है अपने स्टेट के लिए। अपने स्टेट के लिए खेलते करीबन तीन साल हुई, तब जा कर के मुझे मौका मिला इंडियन टीम में आने का। और मैंने जो है 2018 से लेकर के 2022 तक मैंने इंडिया टीम के साथ रहा, जुड़ा रहा और अभी बहुत बड़ी ये जो टूर्नामेंट हो रही है उसमें मुझे मौका मिला है। उससे पहले मैंने जो है एक बांग्लादेश गई हुई थी टीम जो उसमें ट्रायंगुलर सीरीज थी, मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया था। फिर दुबई गया, उसमें मैंने पार्टिसिपेट किया और ख़ुद जो है इंडिया होस्ट की थी अदर कंट्री को, मैंने उसमें जो है शामिल हुआ था। साथ ही साथ साउथ अफ्रीका का टूर मैंने किया है। तो इन इन सब जगहों में गया और अभी जो है टूर्नामेंट जो हो रही है उसमें मैं अभी शामिल हूँ।
ठीक है।